तो शायद ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी इंटरनेशनल मंच के उपा चायना ने भारत को सपोर्ट किया है दरसल सेप्टेमबर में भारत के अंदर G20 के समीट होने वाली है अब भारत का प्रस्ताव है कि G20 के अंदर जो आफरिकन देश है और आफरिकन यूनियन है उसको एक स्थाईश अदर्श्य बनाया जाए और इसको लेकर भारत की तरफ से G20 के देशों को एक पत्रा लिखा गया है जिसमें हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने इन देशों से इस बात को लेकर अग्रह किया है इसका कारण है आफरिकन यूनियन में कुल 55 देश शामिल है और इनकी जो जनसंखा है वो 1.3 बिलियन है इतने बड़े यूनियन को सामिल कर लेने से इनकी आवाज इंटरनेशनल मंच पर सक्त होगा और गौर करने वाली बात है कि इस प्रस्तब में चाइना सही यूएस और फ्रांस ने हाँ कर दिया है और बाकी देशों का हाँ करना बाकी है अगर आप लोग वाल्ड अफेयर से जुरा हुआ कांटेंट डेकना चाहते है तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके जाना